हेल्थ से जुड़ी हर समस्या आओ का घरेलू समाधान पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें ओल हेल्थ केर टिप्स के यूटूब चनल को सब्सक्राइब करने के बाद वेल के बटन को जरूर दबाएं ताकि आप तक हमारी आने वाली विडियो उसकी नोटिफिकेशन आती रहे नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है राहुल और आपका स्वागत है हमारे हिंदी यूट्यूब चैनल आल हेल्थ केर टिप्स में दोस्तो दातों में कीडे लगना या एक आम समस्या है खास तोर पर बच्चों में या कस्ट अधिक देखने को मिलता है दातों की नियमित सफाई ना करने से दातों के बीच में अनकड फसे रहते हैं और इनी अनकडों के सड़ने की वज़े से दातों में कीडे लग जाते है जिससे दांतों की जड़े कमजोर हो जाती हैं इसी कारणदात खोकले हो जाते हैं मसूडे ढीले पर जाते हैं तथा दांट तूटकर गिरने लगते हैं इस रोग में दांतों में तेज धर्द होता है और मसूडे सूच जाते हैं दांतों की नेमित सफाई करके इस समस्या से ब पाया जा सकता है तो चलिए अब हम जानते हैं इन घरेलू उपायों के बारे में दोस्तो पहला उपाय है फिटकरी फिटकरी को गर्म पानी में घोल कर प्रति दिन कुल्ला करने से दातों के कीड़े और बद्भू खत्म हो जाती हैं दूसरा उपाय है दालचीनी का तेल युक्त दात के गड़े में रखकर दबा ले इससे दात के कीड़े नस्ठ होते हैं और दर्द में सान्ती मिलती है दोस्तो तीसरा उपाय है बर्गत यानि की बढ़का दूद कीड़े युक्त या सड़े हुए दातों में बर्गत का दूद लगाने से कीड़े और पीड़ा दूर होती है, चौथा उपाय है हींग, हींग को थोड़ा गर्म करके कीड़े लगे दातों के नीचे दबा कर रखने से दात्वा मसूडों के कीड़े मर जाते हैं, दोस्तों पांचवा उपाय, पिसी हुई हल्दी और नमक को सरसों के तेल में मिला ले, इसे प्रतिदिन दो- दात के कीड़े नस्ठ होते हैं, और आखरी, दात में कीड़े लगने से दात खोखले हो जाते हैं, तता जगा-जगा गड़े बन जाते हैं, फिटकरी तता सेधा नमक को बराबर मात्रा में लेकर बारीक पावडर बना ले, इसे प्रतिदिन सुबा साम, दात वा मसूडों पर मलने से दातों के सभी रोक ठीक होते हैं तो दोस्तों ये थे कुछ घरेलू उपाए जिनका इस्तमाल करके आप भी अपने दातों में लगे कीड़े और गंदगी से बहुत ही आसानी से छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एं वीडियो में